ये चीज होने के पूरे पूरे चांसेस है कि आज Seth Rollins जब घर पे जाएंगे तो उनकी पत्नी बैकी लिंच उनको बेलन से मारने वाली है। Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter. तो इस वीडियो में गाइस हम लोग बात करने वाले हैं आज ये मंडे नाइट रॉ के एपिसोड के बारे में, जो कि नाइट ऑफ चैंपियंस के बाद का रॉ का पहला एपिसोड था। लेकिन गाइस सबसे पहले मेरे पास आपके लिए है एक बहुत बड़ी अनाउंसमेंट। जैसे हम wrestle chatter पर बात करते हैं रेसलिंग के बारे में, पिछले छह सालों से ज्यादा से मैं आपको इस चैनल पर कॉन्टेंट दे रहा हूँ। अब क्रिकेट पर बात करने के लिए एक नया चैनल है जो कि मैंने ही क्रिएट किया, वहीं पर आप मुझे देख सकते हो जैसा आप wrestle chatter चैनल पर अब तक देखते हो पंत शॉट के नाम से। अब यहां पर मैं आपको बता देता हूं कि क्रिकेट से जुड़ी बातें होंगी, थोड़े कॉमेडी वे में, थोड़े फनी वे में और वेल रिटर्न, हाईली एडिटेड, क्योंकि डेली वीडियोस नहीं आएंगी उस चैनल पे। और ऑलरेडी वीडियो आ गई है चैनल पर, आईपीएल का फाइनल हुआ है, रात में चेन्नई ने आईपीएल ट्रॉफी अपने नाम करी है, तो उस पर पूरी वीडियो आ चुकी है, आप लोग उसको जाके देखना। और मैं ये भी देखना चाहता हूँ कि पहला दिन है, पहली वीडियो है, कितने सब्सक्राइबर्स आप करने वाले हो उस चैनल पे। वीडियो पसंद आपको डेफिनेटली आने वाले, उसको जाके लाइक कर देना। तो बताना आप कमेंट में कि पहले दिन में आप कितने सब्सक्राइबर करवाने वाले हो। और जैसा आप wrestle chatter पर देखते हो मुझे, वैसे ही वहां पे देखोगे, लेकिन वहां पे एक वीडियो के ऊपर टाइम मेहनत थोड़ी सी ज़्यादा लगेगी क्योंकि डेली कंटेंट नहीं आएगा, तो आपको वहां पर जो चीज़ें वो और भी ज़्यादा हो सकता है बेटर देख। और वैसे भी आप लोग मुझे सुनना पसंद करते हो तो वहां पर भी यही चीज़ होगी, लेकिन क्रिकेट के बारे में। तो जाना जरूर, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ऊपर आई बटन पर भी होगा, जाके जल्दी से जाके सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करना, और वहां पर भी अपनी जर्नी ऐसी कंटिन्यू करेंगे जैसे हमने अब तक wrestle chatter पे की है। अब गाइस बात करते हैं मंडे नाइट रॉ की स्टार्टिंग की। तो सबसे पहले हमको जो शो की स्टार्टिंग है वो देखने को मिलती है सेथ फ्रिकिन रॉलिंस के साथ में, अपनी World Heavyweight Championship के साथ में यहाँ पर आते हैं और क्राउड उनके लिए you deserve it के चैनल लगा रहा था। वो बताते हैं कि कैसे अब वो World Heavyweight Champion बन गए, वो एक फाइटिंग चैंपियन है और वो इसी चीज को मंडे नाइट रॉ पे कंटिन्यू करेंगे क्योंकि ये शो है मंडे नाइट रॉलिंस का। वैसे बातें करते करते क्या होता है, AJ Styles बाहर निकल के आ जाते हैं। AJ Styles आते हैं, वो कहते हैं मैं अपने आप को रोक नहीं पाया कि मैं मंडे नाइट रॉ पर आऊं, भले मैं स्मैकडाउन का सुपरस्टार हूं, वो तो मैं आपसे कह रहा हूं कि ड्राफ्ट गया तेल लेने, wwe पता नहीं क्या कर रही है, मुझे भी समझ में नहीं आ रहा ड्राफ्ट का मतलब यहाँ पे क्या है कि सुपरस्टार को रखा ही क्यों है। अब इसके पीछे कोई रीजन नहीं दिया जा सकता, चाहे कितने ही दिमाग दौड़ा लो। wwe का ड्राफ्ट का मतलब क्या है, सिर्फ World Heavyweight Championship को लाके उन्होंने जो फाउंडेशन है उसको रॉक किया था, इससे ज्यादा कोई इसका मतलब नहीं है। अब इसके बाद AJ Styles आके कहते हैं मैंने सारी कोशिश कोशिशें कर ली नाइट ऑफ चैंपियंस में, लेकिन मैं तुझे हिला नहीं पाया। मुझे ऐसा लगता है कि जो मैं करने वाला था तुझे पहले से ही पता था कि मैंने नेक्स्ट मूव क्या है, मैं यहाँ पर सिर्फ तुझे कॉन्ग्रेचुलेट करने के लिए आया हूँ। अब क्राउड क्राउड क्योंकि वहां पर you deserve it के चैनल लगा रहा था, तो AJ Styles कहते हैं you deserve it नहीं, तुम ये डिजर्व नहीं करते, तुमने इस चीज को अर्न किया। और ये चीज सुन के Seth Rollins भी AJ Styles के साथ हैंडशेक करते हैं, यानी कि दोनों सुपरस्टार एक तगड़े मैच के बाद अब सेम पेज पर भी आ चुके हैं। इसके बाद क्या होता है, जजमेंट डे आती है पूरी बाहर निकल के और फिन बैलर कहते हैं भाई क्या बातें कर रहे हो, तो मुझे ऑलमोस्ट उल्टी आने को हो रही है। उसके बाद डेमियन प्रीस्ट कहते हैं अब क्योंकि ब्लड लाइन भी तहस नहस हो गई है तो पूरी wwe को चलाने वाली जो टीम है, जो फैक्शन है, जो लोग हैं, वो जजमेंट डे है। उसके बाद बात होती है यहाँ पे फिन बैलर डेमियन प्रीस्ट आपस में बात कर रहे हैं कि अभी जो वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियनशिप है ये तो अभी हम में से किसी के पास आने वाली है। उसके बाद रिया रिप्ली कहती है क्या पता माई डॉम डॉम के पास ही आ जाए। इस पर सेथ रॉलिंस और AJ Styles की जो हंसी छूटती है, रिया रिप्ली को गुस्सा आ जाता है। डोमिनिक मिस्टीरियो माइक पे बोलते हैं, बेसिकली वो चैलेंज कर रहे होते हैं, जिसके बाद आज शो के मेन इवेंट के लिए डोमिनिक मिस्टीरियो, नहीं ये तो नहीं पता था अभी, Judgment Day versus AJ Styles and Seth Rollins का टैग टीम मैच wwe ने ऑफिशियल कर दिया था। अब इसके बारे में बात करेंगे हम लोग मेन इवेंट में, लेकिन इसके बाद नेक्स्ट मैच हमको शो पे देखने को मिलता है रिकोशे वर्सेस द मिज के बीच में। ये मनी इन द बैंक के लिए क्वालिफाइंग मैच था, कुछ बताने के लिए यहाँ पर कुछ खास खास है नहीं, एवरेज सही मैच था। रिकोशे ने एंड में अपना जो शूटिंग स्टार प्रेस है उसको लगाया और मिज को पिन करके इस मैच में विक्ट्री ले ली है। इसके बाद गाइस हमको शो पर देखने को मिलती है Trish Stratus, और यहाँ पर आकर वो बात करती है कि मैंने जैसा बोला था वैसे मैंने नाइट ऑफ चैंपियंस में किया है, आ, मैं नंबर वन हूँ, मैं गोट हूँ, इसी वजह से मैं ये चीज़ कर पाई हूँ। और ऐसी सारी बातें करने के बाद वो ज़ोई स्टार्क को इंट्रोड्यूस करती है जिनके असिस्टेंस की वजह से Trish Stratus ने बैकी लिंच को हराया था। ज़ोई स्टार्क कहती है मैं चाहती तो बैकी लिंच वाला वे भी ले सकती थी कि पूरी मेहनत कर रही हूँ ऐसे वैसे, लेकिन मैंने स्मार्ट वे चुना और Trish Stratus के साथ काम करने से बढ़िया और क्या ही चीज़ हो सकती है। इसके बाद बैकी लिंच भी आती है और वो कहती है, वो बड़े गुस्से में होती है, उन्होंने ये अपना जो रिंग गियर है वो वही वाला पहना था जो कि नाइट ऑफ चैंपियंस में उन्होंने पहना हुआ था। वो यहाँ से आके कहती है कि मैच हमारा रीस्टार्ट करते हैं। आई वो गुस्से में भड़क गई, मार रहे दोनों सुपरस्टार्स को। शुरू में तो उन्होंने थोड़ा सा अपर हैंड लिया, लेकिन नंबर्स गेम उनके ऊपर भारी पड़ गया। और उसके बाद ज़ोई स्टार्क ने जो thank you Trish की वो टी शर्ट पहनी हुई थी वो वो बैकी लिंच के ऊपर रख देती है और पूरा उनको मॉक कर रही है। Trish Stratus ऐसा करके फोटो लेने का भी जेस्चर कर रही है। तो अब ये फ्यूड क्लियरली यहाँ से खत्म तो बिल्कुल भी नहीं हो रही है। बैकी लिंच को अपना रिवेंज लेना और वो लेके भी रहेंगे यहाँ पे। ज़ोई स्टार्क के दिन बुरे हो जाएंगे, बैकी लिंच से गलत पंगे ले लिए उन्होंने यहाँ पे। नेक्स्ट चीज हमको शो पर दिखते हैं Indus Sher versus local talents के बीच में एक टैग टीम मैच। यहाँ पे Indus Sher की जो डोमिनेंस है वही हमने फिर से देखी। wwe बहुत तगड़े वे में उनको दिखा रही है, लेकिन अभी खुश होने की जरूरत इससे बिल्कुल भी नहीं है। जब तक कोई एक एक्चुअल फ्यूड में उनको वो लेके नहीं आ जाती, मैं कोई इस चीज़ पे बिलीव नहीं करने वाला, क्योंकि ऐसा हमने बहुत बार देखा है, ऐसा होता है बट बाद में जाके कुछ होता नहीं है। लेकिन फिलहाल एटलीस्ट पॉजिटिव डायरेक्शन पे चल रहा है काम Indus Sher के साथ में। नेक्स्ट चीज शो पर होती है Kevin Owens and Sami Zayn. ये दोनों सुपरस्टार रिंग में आते हैं, क्राउड उनके लिए बहुत तगड़े वाले चैंट कर रहा है। सैमी ज़ेन कहते हैं ना सिर्फ हमने अपनी चैंपियनशिप्स को सक्सेसफुली डिफेंड किया है, बल्कि ब्लड लाइन को भी हमने टूटते गिरते पड़ते हुए देखा है, जो चीज़ इतने टाइम से पेंडिंग थी। इसके बाद Imperium आते हैं यहाँ पे और यहाँ पे जो लुडविग काइजर है वो आके बात कर रहे हैं कि तुम्हारी तो विक्ट्री हुई थी, लेकिन उससे बड़ी विक्ट्री गुंथर की हुई है, उन्होंने अपनी इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप को रिटेन किया है। इसके बाद वो ये भी कहते हैं मंडे नाइट रॉ पर तो तुम आने के लायक भी नहीं हो। Kevin Owens ने बड़ा मजाकिया तरीके से बोला यार ये जो बाल्डी बंदा है ये तो कभी कुछ बोलते नहीं, इसको इसका भी तो ओपिनियन सुनते हैं क्या है। Kevin Owens लिटरली सेगमेंट्स को इतना इंटरेस्टिंग बना देते हैं, मतलब सोच रहे हो जिस बंदे के अंदर खुद कुछ खुद का कुछ कैरेक्टर बनी है उसमें भी काफी मस्त चीज Kevin Owens करते हैं। एंड then यहाँ पे क्या होता है, बड़े भड़क जाते हैं Imperium की तरफ से। आ, फिर सीन ये बनता है कि Alpha Academy के जो चैड गेबल है वो शूश करके निकल के आते हैं बाहर और फिर वो अपनी बातें कर रहे हैं यहाँ पे। आज शो पर इंपीरियम वर्सेस अल्फा अकेडमी का मैच होना था। Kevin Owens कहते हैं यार एक बार वो चीज़ कर दे जिसे सुन के मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। तो इस पर जो चैट गेबल वो समझ जाते हैं क्या कहना चाह रहा है और बड़े फनी वे में यहाँ पर चैट गेबल thank you बोलते हैं, जिसके बाद हमको इन दोनों टीम्स के बीच में मैच दिखता है। पूरे कमेंट्री पर Kevin Owens and Sami Zayn बैठे हुए थे एंड ऑब्वियस है इंपीरियम का स्टॉक काफ़ी हाई है गुंथर की वजह से। गुंथर ना होता तो शायद इंपीरियम मैच हार जाती, लेकिन हालांकि गुंथर ने कुछ काम नहीं किया, लेकिन उनकी वजह से मैं बोल रहा हूँ। इस मैच में विक्ट्री जब वो इंपीरियम को मिल जाती है और कमेंट्री टेबल में फिर खुश नहीं थे इतने कोई खास Kevin Owens and Sami Zayn. Women's tag team championship के लिए fatal four way tag team match, जहां पर Raquel Rodriguez and Shotzi Blackheart versus Ronda Rousey and Shayna Baszler versus Chelsea Green and Sonya Deville versus Bayley and Iyo Sky के बीच में मैच था। ये मैच मैं सरप्राइज हो गया कि अच्छा कैसे हो गया मंडे नाइट रॉ में। मेरे को तो लग रहा था अब तो बोरिंग मैच सारा, लेकिन एक्चुअल में बहुत अच्छा मैच उन्होंने डिलीवर किया। विमेंस डिवीजन में यूजुअली ऐसे मैचेस हमको देखने को मिलती नहीं है, तो ये ईद का चांद वाली परफॉर्मेंस डिलीवर करी इन्होंने। एंड में शॉर्टजी ब्लैक हार्ट ने का जो मूव है उसको काउंटर करके चेंज कर दिया उसको अपने सबमिशन मूव में Ronda Rousey ने, और Ronda Rousey ने टैप आउट करवा के इस मैच में अपनी टीम के लिए, यानी कि Ronda Rousey and Shayna Baszler बन चुकी हैं new women's tag team champions. और wwe का ये पहले से ही प्लान था, शायद रेसलमेनिया में इसको करने का प्लान था, वो चीज़ हुई नहीं, लेकिन आज मंडे नाइट रॉ पे wwe ने इस प्लान को अपने फाइनली एग्जीक्यूट कर दिया है। इसके बाद गाइस शो पर Dolph Ziggler versus JD McDonagh का मैच था। डॉल्फ जिगलर को हमेशा उस सुपरस्टार के सामने यूज किया जाता है जिसको कि आगे मेन रोस्टर पे अच्छा काम करवाना हो, और वो चीज़ यहाँ पर जिगलर के साथ हुई, ज्यादती हुई, मारा पीटा बुरी तरीके से, इतना बुरा धोया स्टील स्टेप्स में कि डिस्क्वालिफिकेशन की वजह से रेफरी को मैच एंड करना पड़ता है। एंड यहाँ पे जो काम है वो पूरा फिनिश हो गया डॉल्फ जिगलर का। इसके बाद गाइस शो पर आते हैं Cody Rhodes, और Cody Rhodes आके रिंग में बोलते हैं, सबसे पहले तो एडमिट करते हैं कि वो ब्रॉक लेसनर से हारे हैं, रेफरी ने मैच को स्टॉप किया, लेकिन मैंने टैप आउट नहीं किया था। आज से कुछ साल पहले वाला Cody Rhodes होता तो शायद उसके अंदर इतना दम नहीं था कि वो टैप आउट ना करता, लेकिन मैं अब इस वो चीज़ कर पा रहा हूँ, मैं अब काफ़ी स्ट्रॉन्ग Cody Rhodes हूँ। उसके बाद वो कहते हैं ब्रॉक लेसनर क्या तुम सेटिस्फाइड हो, तुम एक मैच जीत गए, मैं भी एक मैच पहले जीत चुका हूँ, क्या वन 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 वाली सिचुएशन तुमको सही लग रही है? I hope तुम नहीं हो। उसके बाद उन्होंने कुछ वर्ड्स बोले ब्रॉक लेसनर के बारे में, वो कहते हैं कि तुम बीस्ट इनफ तो हो गए कि तुमने मुझे मैच में हरा दिया, लेकिन तुम मैन इनफ नहीं हो कि मुझे तुम टैप आउट करवा सको। और यहाँ पर वो कहते हैं ब्रॉक लेसनर आज यहाँ पर नहीं है और ब्रॉक लेसनर मेरे से डरता है, ऐसा बोल के माइक ड्रॉप करके Cody Rhodes वहां से चले जाते हैं। इसका मतलब कि क्लियर है wwe Brock Lesnar और Cody Rhodes के बीच में भी फ्यूड करने वाली है। और हम जैसा सुन रहे हैं कि समर स्लैम में wwe इनका फाइनल मैच करेगी, उससे पहले मनी इन द बैंक भी है, तो देखते हैं सिचुएशन क्या बनती है। Cody Rhodes का हाथ वैसे अभी भी टूटा हुआ है और वो अपना जो आर्म में स्लिंग है उसी तरीके से पहन के आए थे। इसके बाद गए शो पर हमको नाकामुरा वर्सेस ब्रॉन्सन रीड के बीच मनी इन द बैंक के लिए क्वालिफाइंग मैच देखने को मिलता है। और मैं इस मैचअप से थोड़ा सा सरप्राइज था कि ब्रॉन्सन रीड को यूजुअली wwe तगड़ा बुक करती है, शिंसुके नाकामुरा को भी वैसी बुकिंग देती है, तो अब यहाँ पे मैच का रिजल्ट क्या होने वाला है। ब्रॉन्सन रीड ने शुरुआत में तो बहुत ज्यादा धोया नाकामुरा को, लेकिन उसके बाद मैच की जब पेस बनी तो नाकामुरा ने भी मैच में ग्रिप ली, जो अपना फिनिशर सुनामी लगाते हैं वहां पर उस समय शिंसुके नाकामुरा हट गए, अपने फिनिशर किनशासा की तो बर-, बरसात की यहाँ पे उन्होंने, तब जाके कुछ ब्रॉन्सन रीड को वो ढीला कर पाए और पिन फॉल के सहारे से इस मैच में शिंसुके नाकामुरा ने ब्रॉन्सन रीड को हरा दिया है।
और वो मनी इन द बैंक मैच के लिए क्वालिफाई कर गए हैं। अब बात करते हैं गाइस हम लोग शो के मेन इवेंट की, जहां पे मैच था Seth Rollins and AJ Styles versus Finn Balor and Damian Priest. शुरू में जो लगता है सीन कुछ ऐसा कि डोमिनिक मैच में है, लेकिन फिन बैलर का वो तरीका था पीछे से आके उन्होंने अटैक कर दिया। बड़े अब्रप्टली ये जो मैच है वो शुरू होता है। Even Seth Rollins AJ Styles तो पूरी तरीके से प्रिपेयर भी नहीं होते हैं। ऑब्वियसली ये भी बहुत अच्छा मैच था। इस मैच में रिंग साइड से एक मूवमेंट आता है जब सेथ रॉलिंस के साइड में नहीं, रिया रिप्ली के साइड में सेथ रॉलिंस कंधे में हाथ रख के खड़े हो जा रहे हैं। रिया रिप्ली को लग रहा है कि ये तो मेरा डॉम डॉम है, लेकिन जैसे उन्होंने शक्ल देखी उनको बहुत गुस्सा आता है और वो चिल्लाते हैं कि तुमने ये क्या किया। इतनी ज्यादा भसड़ मचाई थी रिंग साइड में डोमिनिक और रिया रिप्ली ने कि जो रेफरी है उसको वहां से इजेक्ट करना पड़ जाता है इन दोनों ही सुपरस्टार्स को। मैच का फिनिश हमको कुछ ऐसे देखने को मिलता है जब रेजर्स एज लगाए डेमियन प्रीस्ट ने, वो पिनफॉल कर रहे होते हैं AJ Styles को, लेकिन सेथ रॉलिंस ने आके उस पिनफॉल को ब्रेक किया, स्टॉम्प लगा के उसके बाद एक और स्टॉम्प लगाया और पिन करके उन्होंने अपनी टीम के लिए यहाँ पर इस मैच में विक्ट्री ले ली है। कुछ खास था नहीं आज मंडे नाइट रॉ का एपिसोड, लेकिन खास वीडियोस को जाके आप लोग देखना डिस्क्रिप्शन से। सब्सक्राइबर देखने पहले दिन में आप लोग कितने करवाने वाले हो, इस समय स्क्रीन पर भी आपको वीडियो दिख रही होगी। ये वीडियो गाइस अगर आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दो and see you guys in my next video.